नमस्कार, श्रावस्ती तक न्यूज़ से। राप्ती नदी के घटते बढ़ते जलस्तर से कटान हुआ तेज। श्रावस्ती में राप्ती नदी में बाढ़ के बाद अब कटान की विकट समस्या आ खड़ी हुई है, जिसको लेकर ग्रामीण चिंतित हैं। कटान कम होने की जगह बढ़ती ही जा रही है। ग्रामीणों की माने तो बाढ़ के बाद पानी कम होने पर नदी कटान शुरू कर देती है, जो बहुत ही खतरनाक होता है। कटान से बहुत बड़ा नुकसान किसानों को उठाना पड़ता है। फसल उगाने वाली खेतिहर भूमि कटकर नदी में समाहित हो जाती है। वहीं प्रशासन दिन रात कटान को रोकने के लिए युद्ध स्तर पर काम भी कर रहा है। कई जगहों पर कटान रोकने के लिए जियो ट्यूब का प्रयोग किया गया है। वहीं भवानी नगर परसिया के मजरा परसिया स्थित परसा डेहरिया तिलकपुर तटबंध के सोलहवें किलोमीटर परसिया तटबंध के पास करीब 100 मीटर बांध कटकर नदी राप्ती नदी में समाहित हो गया है। आपको बता दें, मामला श्रावस्ती जनपद के मनकापुर के किसानों की खेतिहर जमीन करीब तीस मी तीस हेक्टेयर व उसी का मजरा पाझा में 20 हेक्टेयर तथा पतझिया गांव की पाँच एकड़ खेतिहर भूमि नदी में कटान में समा चुका है। ग्रामीणों का कहना है कि 100 मीटर बांध राप्ती नदी में समा गया है, जिससे आसपास के दर्जनों गांव राप्ती के खतरे पर हैं। वहीं कटान को रोकने के लिए प्रशासन दिन रात एक किए हुए है और युद्ध स्तर पर कार्य भी कर रहा है। अब देखने वाली बात यह है कि राप्ती नदी के इस कहर से प्रशासन गांव वालों को किस तरह।
लगभग बंधा कितना कट गया है?
बंधा तो अब अब नापा तो नहीं जा सकत है लेकिन पंद्रह वो पाँच सौ मीटर होगा ज़रूर।
अच्छा 500 मीटर के करीब करीब बंधा कट गया है, यानी कहीं ना कहीं गांव खतरे के निशान के आसपास हैं। कितने गांव प्रभावित हो रहे हैं?
सब पंद्रह सोलह गाँव प्रभावित हैं इनमें।
तो आप लोग अगर ये डर तो एक दिल में बसा होगा ना?
बिल्कुल डर है साहब कि गांव हमारा कट न जाए, फिर एक जगह से कट के उधर बसा गया फिर साहब।
कृपया हमारे YouTube news channel Shravasti तक को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।